Welcome everyone, this is Ani Ray. In this episode we'll discuss how to get rid of vertigo. Let's roll that.
Yeah, I've been running and running to keep it a hundred. That's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the.
Alright, so आजकल की खराब लाइफस्टाइल के वजह से बहुत सारे लोग वर्टिगो बीमारी के शिकार बन जाते हैं और इस सिचुएशन में लोगों को चक्कर आने की वजह से कहीं भी गिर जाते हैं और साथ-साथ अपना कॉन्फिडेंस भी खो देते हैं। तो आज के एपिसोड में हम जानेंगे कि वर्टिगो क्या है, इसके सिम्टम्स क्या है और ये क्यों होता है, और साथ-साथ कुछ आसान तरीके जिसको अगर आप अपने लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे तो आपका वर्टिगो ज़रूर ठीक होगा। बट वीडियो स्टार्ट करने के पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आपने मुझे अभी तक INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाके ज़रूर फॉलो करिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का एपिसोड। सबसे पहले जानते हैं कि ये वर्टिगो होता क्या है। कभी-कभी जब हम सो के उठते हैं, उठने के बाद हमें चक्कर आता है, हेड के मोमेंट से भी हमें चक्कर आता है और आसपास की जो दुनिया है वो घूमती हुई नजर आती है। और ये जो सिचुएशन रहता है ये बहुत ज़्यादा क्रिटिकल रहता है। इस सिचुएशन में सडनली हमें बहुत ज़्यादा हेडेक, चक्कर और साथ में वॉमिटिंग की टेंडेंसी भी हो जाती है। और इस सिचुएशन को कहते हैं बीपीपीवी, जिसका फुल फॉर्म होता है बिनाइन पैरोक्साइमल पोजीशन वर्टिगो, जहां पर बिनाइन का मतलब होता है not major, पैरोक्साइमल का मतलब होता है सडन, पोजीशन का मतलब होता है आपके हेड के पोजीशन की वजह से, और वर्टिगो का मतलब होता है चक्कर। तो ये जो सिचुएशन रहता है इसी को वर्टिगो बोलते हैं। और ये सिचुएशन आजकल बहुत सारे लोगों में पाया जाता है और जब भी हमें चक्कर आता है तब हम बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन में आ जाते हैं, जिसके कारण हम कहीं पर भी गिर जाते हैं और साथ-साथ हमारा जो कॉन्फिडेंस रहता है वो भी बहुत ज़्यादा लो हो जाता है। अब बात कर लेते हैं कि वर्टिगो के सिम्टम्स क्या-क्या है। हमारी जो बॉडी है वो बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस हो जाती है। सीधे खड़े रहने से, वॉक करने से या फिर हेड के मूवमेंट से हमें बहुत ज़्यादा चक्कर आता है और हम कितनी भी कोशिश कर लेते हैं हम अपनी बॉडी को बैलेंस नहीं कर पाते। साथ ही साथ सीवियर हेडेक और वॉमिटिंग की टेंडेंसी होती है। एज हमारे फैमिली में भी एक वर्टिगो के पेशेंट है और जब भी उन्हें वर्टिगो का अटैक आता है तब उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। एज उनका बोलना है कि आसपास की दुनिया उन्हें घूमती हुई दिखती है और इस वजह से उन्हें सीवियर हेडेक होता है, बहुत ज़्यादा चक्कर आता है और साथ साथ वॉमिटिंग भी होती है। अब बात कर लेते हैं कि वर्टिगो का रीज़न क्या है। बीपीपी का जो सारा फंक्शन रहता है वो vestibular system means inner ear करते हैं, जो हमारे हेड के पोजीशन को ग्रेविटी के साथ कंट्रोल करता है। हमारे इनर ईयर का एक पार्ट होता है जिसे हम बोलते हैं वेस्टिबुलर लेबिरिंथ, और इसमें होते हैं तीन semi circular canal, interior, posterior और हॉरिजॉन्टल, और इसी के अंदर होता है एक फ्लूइड और एक हेयर लाइक सेंसर जो हमारे हेड के रोटेशन को मॉनिटर करता है और इसका सिग्नल हमारे ब्रेन को भेजता है कि कितने एंगल में हमारा हेड रोटेट हो रहा है। हमारे इनर ईयर का और एक पार्ट होता है जिसे हम बोलते हैं ऑटोलिथ ऑर्गन, और इसमें होता है यूटिकल और उसके अंदर होता है टाइनी क्रिस्टल, और ये टाइनी क्रिस्टल आपके हेड के जो पोजीशन रहता है उसको ग्रेविटी के साथ मॉनिटर करता है और इसका सिग्नल आपके ब्रेन को भेजता है। किसी रीजन के कारण ये जो टाइनी क्रिस्टल रहता है वो आपके सेमी सर्कुलर कनाल के अंदर चला जाता है। अब जो क्रिस्टल फ्लूइड और हेयर लाइक जो सेंसर रहता है वो आपके हेड के पोजीशन और रोटेशन की जो कैलकुलेशन रहता है उसमें गड़बड़ कर देती है और गलत सिग्नल आपके ब्रेन को पहुंचा देता है और इस सिचुएशन में आपको डिजीनेस या फिर चक्कर आता है और यही रीजन होता है वर्टिगो का। अब जानते हैं कुछ आसान एक्सरसाइज जिसको करने से आप वर्टिगो से छुटकारा पा सकते हैं। नंबर वन पे आई मूवमेंट एक्सरसाइज। इसमें एक फिंगर को आपको आंखों के सामने रखना है, अब उसको लेफ्ट साइड में मूव करना है। एक चीज का ध्यान रखना है कि आपका सिर नहीं मुड़ेगा, सिर्फ आपके आई बॉल्स इधर जाएंगे। अब उसको धीरे धीरे राइट साइड में लीजिए, अब उसको फिर सेंटर में लाइए और उसको ऊपर करिए और फिर से उसको नीचे करिए, लेकिन आपका हेड जो रहेगा वो स्टेबल रहेगा, बस आपके आई बॉल्स इधर से उधर होंगे। अब इसको डायगोनल भी आप कर सकते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपके जाएंगे। अब इस पोजीशन को तीन से चार बार रिपीट करिए, देखिए आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। जो सेकंड एक्सरसाइज है उसे हम बोलते हैं हेड मूवमेंट एक्सरसाइज। इस एक्सरसाइज में आपको अगेन फिंगर को लेना है और आपके आई बॉल को इस बार कांस्टेंट रखना है और फिंगर के साथ साथ आपका हेड मूव होगा। अगेन लेफ्ट जाइए, राइट जाइए, ऊपर जाइए, नीचे जाइए, अगेन डायगोनली भी जाइए और इससे आपको बहुत अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे। थर्ड जो एक्सरसाइज है वो है बॉल एक्सरसाइज। उसके लिए आपको एक बॉल लेना पड़ेगा। अब बॉल को ऊपर फेंकना पड़ेगा और साथ साथ आपके हेड को भी ऊपर नीचे करिए। जैसे जैसे बॉल ऊपर जाएगा ऊपर करिए, नीचे लाइए, अगेन लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट करिए और इससे आपका कंसंट्रेशन बिल्डअप होगा। साथ साथ आपको वर्टिगो में भी बहुत ज्यादा हेल्प होगा। जो फोर्थ एक्सरसाइज है उसे हम बोलते हैं epley maneuver. बट इस एक्सरसाइज को करने के लिए आपको किसी फिजियोथेरेपिस्ट को हायर करना चाहिए, because इस एक्सरसाइज में अगर गड़बड़ हुई तो आपको इन फ्यूचर काफी सारे प्रॉब्लम आ सकते हैं। वैसे यूट्यूब में काफी सारे वीडियोस आपको मिल जाएगा जिससे आप घर पे ही सीख सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से आपको किसी फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाके ये सीखना चाहिए। जो फिफ्थ एक्सरसाइज है उसे हम बोलते हैं शोल्डर श्रगिंग। इसमें आपके शोल्डर को अपवर्ड टू डाउनवर्ड आपको मूव करना है और इसके टेन टू फिफ्टीन रिपीटेशन के तीन चार सेट्स आप कर सकते हैं। इससे आपके नेक में ब्लड फ्लो बढ़ेगा और इन फ्यूचर आपको वर्टिगो में भी बहुत ज्यादा बेनिफिट्स होंगे। अगर आपको वर्टिगो से छुटकारा चाहिए तो अपने लाइफस्टाइल को सुधारिए, एक प्रॉपर न्यूट्रिशियस डाइट लीजिए, साथ साथ अपने एक्सरसाइज को टाइम टू टाइम करिए और इन सब के कॉम्बिनेशन से एक न एक दिन आपका वर्टिगो जरूर ठीक होगा। और इसके बारे में ज्यादा कुछ जानना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए और मुझे इंस्टा पे फॉलो करिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाके आप डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं। साथ ही में जो रेड कलर का सब्सक्राइब वाला बटन है उसे प्रेस कर दीजिए, बाजू वाला जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए। Hope you like this video. If you did then please like, share, subscribe our YouTube channel. Keep pumping, stay blessed.
This, paid for this, yeah.